आइये सुनते हैं शिवानी जी की कहानी, Laal Haveli. ताहिरा ने पास के बर्थ पर सोए अपने पति को देखा और एक लंबी सांस खींचकर करवट बदल ली। कंबल से ढकी रहमान अली की ऊंची तोंद गाड़ी के झकोलों से रह रहकर कांप रही थी। अभी तीन घंटे और थे। ताहिरा ने अपनी नाजुक कलाई में बंधी हीरे की जगमगाती घड़ी को कोसा। कमबख्त कितनी देर देर में घंटी बजा रही थी। रात भर एक आंख भी नहीं लगी थी उसकी। पास के बर्थ में उसका पति और नीचे के बर्थ में उसकी बेटी सलमा दोनों नींद में बेखबर बेहोश पड़े थे। ताहिरा घबराकर बैठ गई। क्यों आ गई थी वो पति के कहने में? सौ बहाने बना सकती थी। जो घाव समय ने पूर दिया था, उसी पर उसने स्वयं ही नश्तर रख दिया। अब भुगतने के सिवा और चारा ही क्या था? स्टेशन आ ही गया। ताहिरा ने काला रेशमी बुरका खींच लिया। दामी सूटकेस, नए बिस्तर बंद, एयर बैग, चांदी की सुराही उतरवाकर रहमान अली ने हाथ पकड़कर ताहिरा को ऐसे संभाल कर अंदाज से उतारा जैसे वो कांच की गुड़िया हो। तनिक सा धक्का लगने पर टूटकर बिखर जाएगी। सलमा पहले ही कूद कर उतर चुकी थी। दूर से भागते, हाफते, हाथ में काली टोपी पहने एक नाटे से आदमी ने लपक कर रहमान अली को गले से लगाया और गोद में लेकर हवा में उठा दिया। उन दोनों की आंखों से आंसू बह रहे थे। तो यही मामू बित्ते हैं? ताहिरा ने मन ही मन सोचा और थे भी बित्ते ही भर के। बिटिया को देखकर मामू ने झट गले से लगा लिया। बिल्कुल इस्मत है रहमान, वो सलमा का माथा चूम चूम कर कहे जा रहे थे। वही चेहरा मोहरा, वही नैन नक्श, इस्मत नहीं रही तो खुदा ने इस दूसरी इस्मत भेज दी। ताहिरा पत्थर की सी मूरत बनी चुप खड़ी रही। उसके दिल पर जो दहकते अंगारे दहक रहे थे, उन्हें कौन देख सकता था? वही स्टेशन, वही कनेर का पेड़। पंद्रह साल में इस छोटे से स्टेशन को भी क्या कोई नहीं बदल सका? चलो बेटी, मामू बोले, बाहर कार खड़ी है। ज़िला तो छोटा है, पर अल्ताफ़ की पहली पोस्टिंग यहीं हुई। इंशाअल्लाह अब कोई बड़ा शहर मिलेगा। मामू के इकलौते बेटे अल्ताफ़ की शादी में रहमान अली पाकिस्तान से आया था। अल्ताफ़ को पुलिस कप्तान बनकर भी क्या इसी शहर में आना था? ताहिरा फिर मन ही मन कुड़ी। घर पहुंचे तो बूढ़ी नानी खुशी से पागल सी हो गई। बार बार रहमान अली को गले लगा लगा कर चूमती थी और सलमा को देखकर ताहिरा को देखना भी भूल गई। या अल्लाह, ये क्या तेरी कुदरत, इस्मत को ही भेज दिया। दोनों बहुएं भी बोल उठी, सच अम्मी जान, बिल्कुल इस्मत आपा हैं, पर बहू का मुंह भी तो देखिए। लीजिए ये रही अशरफी। और झट अशरफी थमाकर ननिया सास ने ताहिरा का बुरका उलट दिया। अल्लाह, चांद का टुकड़ा है, नन्ही नज़मा देखो, सोने का दिया जला धरा है। ताहिरा ने लज्जा से सर झुका लिया। पंद्रह साल में वो पहली बार ससुराल आई थी। बड़ी मुश्किल से वीज़ा मिला था। तीन दिन रहकर वो फिर पाकिस्तान चली जाएगी, पर कैसे कटेंगे ये तीन दिन? चलो बहू, ऊपर के कमरे में चलकर आराम करो, मैं चाय भिजवाती हूँ, कहकर नन्ही मामी उसे ऊपर पहुँचा आई। रहमान नीचे ही बैठकर मामू से बातों में लग गया और सलमा को तो बड़ी अम्मी ने गोद में ही खींच लिया।
बार बार उसके माथे पर हथेली फेरती और हिचकियां बन जाती। मेरी इस्मत, मेरी बच्ची। ताहिरा ने एकांत कमरे में आकर बुरका दूर फेंक दिया। बंद खिड़की को खोला तो कलेजा धक हो गया। सामने Laal Haveli खड़ी थी। चटपट खिड़की बंद कर वो तख्त पर गिरती पड़ती बैठ गई। खुदाया, तू मुझे क्यों सता रहा है? वो मुंह ढांप कर सिसक उठी। पर क्यों दोष दे वो किसी को? वो तो जान गई थी कि हिंदुस्तान के जिस शहर में उसे जाना है वहाँ का एक एक कंकड़ उस पर पहाड़ सा टूट कर बरसेगा। उसके नेक पति को क्या पता? भोला रहमान अली, जिसकी पवित्र आंखों में ताहिरा के प्रति प्रेम की गंगा छलकती थी, जिसने उसे पालतू हिरनी से बनाकर अपनी बेड़ियों से बांध लिया था, उस रहमान अली से वो क्या कहती? पाकिस्तान के बंटवारे में कितने पिसे, उसी में से एक थी ताहिरा। तब थी वो सोलह वर्ष की कनक छड़ी सी सुंदरी सुधा। सुधा अपने मामा के साथ ममेरी बहन के ब्याह में मुल्तान आई। दंगे की ज्वाला ने उसे फूंक दिया। मुस्लिम गुंडों की भीड़ जब भूखे कुत्तों की भांति उसे बोटी बोटी से चुचोड़ने को थी, तभी आ गया फरिश्ता बनकर रहमान अली। नहीं, वो नहीं छोड़ेंगे। हिंदुओं ने उनकी बहू बेटियों को छोड़ दिया था क्या? पर रहमान अली की आवाज़ की मीठी डोर ने उन्हें बांध लिया। सावला दुबला पतला रहमान सहसा कठोर मेघ बनकर उस पर छा गया। सुधा बच गई पर ताहिरा बन के। रहमान की जवान बीवी को भी दिल्ली में ऐसे ही पीस दिया था। वो जान बचाकर भाग आया था, बुझा और घायल दिल लेकर। सुधा ने बहुत सोचा समझा और रहमान ने भी दलीलें की, पर पशेमान हो गया। हार कर किसी ने एक दूसरे पर बीती बिना सुने ही मजबूरियों से समझौता कर लिया। ताहिरा उदास होती तो रहमान अली आसमान से तारे तोड़ लाता, वो हंसती तो वह कुर्बान हो जाता। एक साल बाद बेटी पैदा हुई तो रहा सहा मैल भी धुलकर बह गया। अब ताहिरा उसकी बेटी की माँ थी, उसकी किस्मत का बुलंद सितारा। पहले कराची में छोटी सी बजाजी की दुकान थी, अब वो सबसे बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर का मालिक था। दस दस सुंदरी एंग्लो इंडियन छोकरियां उसके इशारों पर नाचती, धड़ाधड़ अमरीकी नायलॉन और डेक्रॉन बेचती। दुबला पतला रहमान हवा भरे रबर के खिलौने सा फूलने लगा। तोंद बढ़ गई, गर्दन ऐंठ कर शानदार अकड़ से ऊंची उठ गई, सीना तन गया, आवाज़ में खुद ब खुद एक अमरीकी डेल डॉल आ गया। पर नीलम पुखराज से जड़ी, हीरे से चमकती दमकती ताहिरा शीशम के हाथी दांत जड़े छपर खट पर अब भी बेचैन करवटें ही बदलती। हर मार्च के जाड़े में दामन छुड़ाती हल्की गर्मी की उमस लिए पाकिस्तानी दोपहरिया में पानी से निकली मछली सी फड़फड़ा उठती। मस्ती भरी होली के दिन जो अब उसकी पाकिस्तानी ज़िंदगी में कभी नहीं आएंगे। गुलाबी मलमल की वो चुनरी उसे अभी भी याद है। अम्मा ने हल्का सा गोटा टाक दिया था। हाथ में मोटी सी पुस्तक लिए उसका तरुण पति कुछ पढ़ रहा था। घुंघराली लटों का गुच्छा चौड़े माथे पर झुक गया था। हाथ की अज्जली सिगरेट हाथ में ही बुझ गई थी। गुलाबी चुनरी के गोटे की चमक देखते ही उसने और भी सर झुका दिया था।
चुलबुली सुंदरी बालिका नववधु से झेप झेप कर रह जाता था बेचारा। पीछे से चुपचाप आकर सुधा ने दोनों गालों पर अबीर मल दिया था और झट चौके में घुसकर अम्मा के साथ गुजिया बनाने में जुट गई थी। वहीं से सास की नज़र बचाकर भोली चितवन से पति की ओर देख चट से छोटी सी गुलाबी जीभ निकालकर चिढ़ा भी दिया था उसने। जब वो मुल्तान जाने को हुई तो कितना कहा था उन्होंने, सुधा, मुल्तान मत जाओ। पर वो क्या जानती थी कि दुर्भाग्य का मेघ उसी पर मंडरा रहा है। स्टेशन पर छोड़ने आए थे, इसी स्टेशन पर। यही कनेर का पेड़ था, यही जंगला। मामा जी के साथ गठरी सी बनी सुधा को घूंघट उठाने का भी अवकाश नहीं मिला। गाड़ी चली तो साहस कर उसने घूंघट जरा सा खिसकाकर अंतिम बार उन्हें देखा था। वही अमृत की अंतिम घूट थी। सुधा तो मर गई थी, अब वो ताहिरा थी। उसने फिर कांपते हाथों से खिड़की खोली। वही Laal Haveli थी, उसके श्वसुर वकील साहब की। वही छत पर चढ़ी रात की रानी की बेल, तीसरा कमरा जहां उसके जीवन की कितनी रसभरी रातें बीती थी। न जाने क्या कर रहे होंगे, शादी कर ली होगी, क्या पता बच्चों से खेल रहे हों। आंखें फिर बरसने लगीं और एक अनजाने मोह से वो जूझ उठी। ताहिरा, अरे कहाँ हो? रहमान अली का स्वर आया और हड़बड़ाकर आंखें पोंछ ताहिरा बिस्तर बंद खोलने लगी। रहमान अली ने गीली आंखें देखी तो घुटना टेक कर उसके पास बैठ गया। अरे बीबी, क्या बात हो गई? सिर तो नहीं दुख रहा? चलो चलो, लेटो चलकर। कितनी बार समझाया है कि ये सब मत करो, पर सुनता कौन है? बैठो कुर्सी पर, मैं बिस्तर खोलता हूँ। मखमली गद्दे पर रेशमी चादर बिछाकर रहमान अली ने ताहिरा को लिटा दिया और शरबत लेने चला गया। सलमा आके सर दबाने लगी। बड़ी अम्मी ने कहा, नज़र लग गई है और क्या। नन्ही नजमा ने दहकते अंगारों पर चून और मिर्च से नज़र उतारी। किसी ने कहा, दिल का दौरा पड़ गया, आंवले का मुरब्बा चटाकर देखो। लाड़ और दुलार की थपकियां देकर सब चले गए। पास में लेटा रहमान अली खर्राटे भरने लगा तो दबे पैरों वो फिर खिड़की पर जा खड़ी हुई। बहुत दिन से प्यासे को जैसे ठंडे पानी की झील मिल गई थी। पानी पी पी कर भी प्यास नहीं बुझ रही थी। तीसरी मंजिल पर रोशनी जल रही थी। उस घर में रात का खाना देर से ही निपटता था। फिर खाने के बाद दूध पीने की भी तो उन्हें आदत थी। इतने साल गुजर गए फिर भी उनकी एक एक आदत उसे दो के पहाड़े की तरह ज़बानी याद थी। सुधा, सुधा कहाँ है तू? उसका हृदय उसे स्वयं धिक्कार उठा। तूने अपना गला क्यों नहीं घोट लिया? तू मर क्यों नहीं गई कुएं में कूद कर? क्या पाकिस्तान के सब कुएं सूख गए थे? तूने धर्म छोड़ा पर संस्कार रह गए। प्रेम की धारा मोड़ दी पर बेड़ी नहीं कटी। हर तीज, होली, दिवाली तेरे कलेजे पर भाला भोंक कर निकल जाती है। हर ईद तुझे खुशी से क्यों नहीं भर देती? आज सामने तेरे ससुराल की हवेली है, जा उनके चरणों में गिरकर अपने पाप धो ले।
ताहिरा ने सिसकियां रोकने को दुपट्टा मुंह में दाब लिया। रहमान अली ने करवट बदली और पलंग चरमराया। दबे पैर रखती ताहिरा फिर लेट गई। सुबह उठी तो शहनाइयाँ बज रही थीं। रेशमी रंग बिरंगी गरारा कमीज़, अबरखी चमकते दुपट्टे, हिना और मोतियों की गमक से पूरा घर महक महक रहा था। पुलिस बैंड तैयार था। खाकी वर्दियाँ और लाल तुर्रम के साफे सूरज की किरणों से चमक रहे थे। बारात में घर की सब औरतें भी जाएंगी। एक बस में रेशमी चादर तानकर पर्दा खींच दिया गया था। लड़कियां बड़ी बड़ी सुरमेदार आंखों से नशा बिखेरती, एक दूसरे पर गिरती पड़ती बस पर चढ़ रही थीं। बड़ी बूढ़ियां पानदान समेटकर बड़े इत्मीनान से बैठने जा रही थीं और पीछे पीछे ताहिरा काला बुर्का ओढ़कर ऐसे गुमसुम चली जा रही थी जैसे सुधबुध खोकर बैठी हो। ऐसी ही एक सांझ को वो भी दुल्हन बनकर इस शहर में आई थी। बस में सिमटी सिमटाई, लाल चूनर से ढकी, पर आज था ये स्याह बुर्का जिसने उसका चेहरा ही नहीं, पूरी पिछली ज़िंदगी अंधेरे में डुबो कर रख दी थी। अरे किसी ने वकील साहब के यहाँ बुलवा भेजा या नहीं? बड़ी अम्मी बोली और ताहिरा के दिल पर नश्तर फिरा। दे दिया अम्मी, मामू जान बोले, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इसी से नहीं आए। बड़े नेक आदमी हैं। बड़ी अम्मा ने डिबिया खोलकर मुंह में पान भरा, फिर छाली की चुटकी निकाली और बोली, शहर के सबसे नामी वकील के बेटे हैं, पर आस न औलाद। सुना एक बीवी दंगे में मर गई, सो फिर घर ही नहीं बसाया। बड़ी धूमधाम से ब्याह हुआ। चांद सी दुल्हन आई। शाम को पिक्चर का प्रोग्राम बना। नया जोड़ा, बड़ी अम्मी, लड़कियां, यहाँ तक कि घर की नौकरानियां भी बन कर तैयार हो गईं। पर ताहिरा नहीं गई, उसका सर दुख रहा था। बेसिर पैर के मोहब्बत के गाने सुनने की ताकत उसमें नहीं थी। अकेले अंधेरे कमरे में वो चुपचाप पड़ी रहना चाहती थी। हिंदुस्तान, प्यारे हिंदुस्तान की आखिरी सांझ। जब सब चले गए तो तेज़ बत्ती जलाकर वो आदमकद आईने के सामने खड़ी हो गई। समय और भाग्य का अत्याचार भी उसका अलौकिक सौंदर्य नहीं लूट सका था। वही बड़ी बड़ी आंखें, गोरा रंग और संगमरमर सी सफ़ेद देह। कौन कहेगा वो एक जवान बेटी की माँ है? कहीं पर भी उसके पुष्ट यौवन ने समय से मुंह की नहीं खाई थी। कल वो सुबह चार बजे चली जाएगी। जिस देवता ने उसके लिए सर्वस्व त्याग कर वैरागी का वेश धर लिया है, क्या एक बार भी उसके दर्शन नहीं मिलेंगे? किसी शैतान नटखट बालक की भांति उसकी आंखें चमकने लगीं। झटपट बुर्का ओढ़ वो बाहर निकल आई। पैरों में बिजली की गति आ गई, पर हवेली के पास आकर वो पसीना पसीना हो गई। पिछवाड़े की सीढ़ियाँ उसे याद थीं जो ठीक उनके कमरे की छोटी खिड़की के पास आकर ही रुकती थीं। एक एक पैर दस मन का हो गया, कलेजा फटफट कर मुंह को आ गया। पर अब वो ताहिरा नहीं थी, वो सोलह वर्ष पूर्व की चंचल बालिका नववधु सुधा थी जो सास की नज़र बचाकर तरुण पति के गालों पर अबीर मलने जा रही थी। मिलन के उन अमूल्य क्षणों में सैयद वंश के रहमान अली का अस्तित्व मिट गया था।
आखिरी सीढ़ी आई, सांस रोककर आंखें मूंद कर वो मनाने लगी, हे बिल्वेश्वर महादेव, तुम्हारे चरणों में ये हीरे की अंगूठी चढ़ाऊंगी। एक बार उन्हें दिखा दो, पर वो मुझे ना देखें। बहुत दिनों बाद भक्त ने भगवान का स्मरण किया था, कैसे ना सुनते। आंसुओं से अंधी आंखों ने देवता को देख लिया। वही गंभीर मुद्रा, वही लट्ठे का एक बर्रा पैजामा और मलमल का कुर्ता। मेज पर अभागिनी सुधा की तस्वीर थी, जो गौने पर बड़े भैया ने खींची थी। जी भरकर देख ले पगली और भाग जा, भाग ताहिरा भाग। उसके कानों में जैसे स्वयं भोलेनाथ गरजे। सुधा फिर डूब गई, ताहिरा जगी। सब सिनेमा से लौटने को होंगे। अंतिम बार आंखों ही आंखों में देवता की चरण धूलि लेकर वो लौटी और बिल्वेश्वर महादेव के निर्जन देवालय की ओर भागी। न जाने कितनी मनौतियां मांगी थीं इस देहरी पर। सिर पटक कर वो लौट आई। आंचल पसार कर उसने आखिरी मनौती मांगी, हे भोलेनाथ, उन्हें सुखी रखना, उनके पैरों में कांटा भी न गड़े। हीरे की अंगूठी उतार कर चढ़ा दी और भागती हाफती घर पहुंची। रहमान अली ने जाते ही उसका पीला चेहरा देखा तो नब्ज पकड़ ली। देखूं बुखार तो नहीं है? अरे अंगूठी कहाँ गई? वो अंगूठी रहमान ने उसे इसी साल शादी के दिन यादगार में पहनाई थी। न जाने कहाँ गिर गई, थके स्वर में ताहिरा ने कहा। कोई बात नहीं, रहमान ने झुककर ठंडी बर्फ सी लंबी उंगलियों को चूमकर कहा, ये उंगलियां आबाद रहें, इंशाअल्लाह आपके तेहरान से चौकोर हीरा मंगवा लेंगे। ताहिरा की खोई दृष्टि खिड़की से बाहर अंधेरे में डूबती Laal Haveli पर थी, जिसके तीसरे कमरे की रोशनी दब से बुझ गई थी। ताहिरा ने एक सर्द सांस खींचकर खिड़की बंद कर दी। Laal Haveli अंधेरे में गले तक डूब चुकी थी। तो ये थी शिवानी जी की सुंदर कहानी Laal Haveli. सुनने के लिए धन्यवाद।